Hello everyone, welcome to social science classes. इस वीडियो में स्टूदेंट हम डिसकस करेंगे क्लास 7th History Chapter 3 The Delhi Sultanate प्रिविएस वीडियो में स्टूदेंट हम डिसकस कर चुके थे about of के किस तरीके से जो Delhi Sultanate की information है हमें कहां से मिलती है इस वीडियो में स्टूदेंट हम डिसकस करेंगे फ्रॉम गेरिशन टाउन टू एंपायर दा एक्सपेंशन ओफ दा डिली सल्तिनत यानि जो डिली का रूलिंग एरिया था वो इंक्रीज हुआ किस तरीके से और एक लिमिट एरिया से एंपायर तक पहुँचा ये जो मैप दे रखा है आपको ये जो मेजर सिटीज हैं कैप्चर बाइदा इल्तुमिश तो समसुदिन जो इल्तुमिश हैं उनके द्वारा ये एरिया दिखाया गया है इसके अंदर जो उन्होंने कैप्चर करा है बट ये सारे चीज़े हम डिटेल में पढ़ेंगे ताकि और भी समझाए कि किस किसका इसमें इंपॉर्टन रोल से है 13th century में देखें तो कंट्रोल आफ दे डैली सल्टनस रेरली वेंट ब्योंड हैविली 45 टाउंस अक्यूपाइड बाइ गैरिसन यानि गैरिसन एरिया के बाहर बहुती रेर होता था कि जो सुल्टान है वो उसको कंट्रोल कर सके बस उसी एरिया तक जो उनका फॉर्टिफाइड था जहां पर उन्होंने बाउंडरी कर रखी थी जिसके अंदर अपने सोल्जर्स के साथ एक राजर रहता है अपने जो सुल्टान होता है तो उसे गैरिसन टाउन कहते है तो गैरिसन टाउन यानि जिसका फॉर्टिफाइड है बाउंडरी है तो उसके बाहर का कंट्रोल उनके पास नहीं होता था बहुत रेयर ही होता था सुल्टान सेल्डम कंट्रोल्ट दा हिंटर लैंड अफ दे सिटीज और देरफोर डिपाइड अपॉन ट्रेट ट्रेब्यूट एंड अडर फॉर सप्लाइज दैट मेंस कि जो भी मतलब सुल्तान जो थे हिंटर लैंड कंट्रोल जैसे वह उनके पास तो कंट्रोल नहीं था तो वहां से उनको सर्विस लेना या लूट का जो भी लूट का बात जो समान मिलता है रिसॉर्सेज मिलते थे या ट्राइब्यूट जो भी उनको गिफ्ट कोई अपनी तरफ से दे गया कि उनका डर है शायद कि कहीं हमारी एरिया पे टेरिटरी पे कंट्रोल ना कर लें उस वज़े से तो कहीं न कहीं हिंटर लैंड पर जो सुल्तान थे कुछ इस तरीकी के अक्टिविटीज करते थे क्योंकि कंट्रोल पूरा पूरे तर अपनी सप्लाइज के लिए इनके ओपर डिपेंड रहते थे वाट इस दे मेंस ओफ हिंटर लैंड जैसे कि अपनी आपने देखा कि गैरिसन टाउन क्या होता है एक ऐसा फॉडिफाइड यानि जिसकी एरिया की बाउंडरी कर रखी है किला बना रखा है और वहाँ पर सेट होता है हिंटर लैंड एंड एस सिटी और पॉर्ट एट सप्लाइड विद गूड एंड सर्वेस और वह गैरिसन टाउन को अपनी सर्वेस और गूड सप्लाइज करता है लाइक है यह पूरा एरिया है जो की राजा के अंडर है तो इसका जो यह बाहर का लैंड होगा तो य read about of controlling garrison towns in distant Bengal and Sindh from Delhi was extremely difficult यहाँ पर बोला है कि जो garrison town था अब एक जगे तो था नहीं कि भी चलो एक जगे है तो control कर लो लाइका यहाँ पर जैसे कि इंडिया है तो यहाँ सिंध है तो यहाँ पर जंगाल है यहाँ पर डैली है तो यह अलग-अलग garrison town थे तो इस इन पर control करना एक अट पर्टिकुलर टाइम पर बहुत मुश्किल होता था क्योंकि उस टाइम पर easy way नहीं था कि आप travel कर सकते हो एंड रेवलियन यानि कोई अपने ही अंदर के जैसे कि garrison town किसी को दे रखा है सुल्तान ने कि आप इसको समहा लो इसको control करो तो अगर वही राजा के विद्रो में चला जाए उसके अगेंस्ट खड़ा हो जाए तो वह rebellion है तो institution भी आ जाती थी या war हो जाए even the bad weather could snap fragile तो बहुत communication roots यानि बहुत ज़्यादा broken हो जाना snap fragile यानि able to be broken easily तो जब war हो या bad weather होगा उस time पे communication roots कराब हो जाते थे तो बहुत ही मुश्किल से मैसिस को पहुचाना दूसरे garrison town तक बहुत मुश्किल होता था तो यह क्या है यानि garrison town पे controlling करना क्यों मुश्किल था and Delhi authority was also challenged by the mongol invasions and from the Afghanistan Afghanistan से जो mongol का invasion होने वाला था मतलब लग रहा था कि वह क्योंकि उन्होंने अफगानिस्तान तक तो almost control करी लिया था तो डेली authority के लिए भी अब एक challenge था कि कहीं ऐसे ना हो कि फटा फट से डेली तक पहुंच जाए मंगोल और control कर ले ठीक है and by governor who rebel at any sign of the sultanate weakness और second thing ये भी एक डर रहा था डर रहता था जो सुल्तान था उनको के जो उनके ही governors हैं हो शकता है कि वह सुल्तान की weakness उनको अगर कभी भी पता चल गई तो वह withdraw कर देंगे उनकी अगेंस्ट में खड़े हो जाएंगे तो ये major challenge हुआ करते थे जिसकी वज़े से garrison towns के distance पे control करना इतना असान नहीं था and the sultanate barely survive these challenge ये सारे challenges तो सहन मतलब face करी रही थी और इस से बाहर आना बहुत ही मुश्किल हो रहा था and its consolidations occur during the reason of ग्यावसद्दीन बलबन and further expansion under अलावदिन खिलजी and मोहमद तुगलग ये इसके जो garrison towns बनाए थे उसके बाद जो और भी rulers आये अलग-अलग dynastries के तो पहले तो development हुआ ही और garrison towns बने बट उसको expansion करने का काम भी उनके coming of जो ruler रहे सुल्तान रहे उन्होंने उसको बढ़ाने की कोशिश करी जैसे ग्यावसद्दीन बलबन भी थे जिन्होंने consolidate करने का काम करा यानि अपने garrison town अगर यहां है तो उसको कैसे expand किया जाए and ऐसे ही अलावदिन खिलजी और मोहमद तुगलग जो कि अपनी अपनी चलाया था जो यह सुल्तान थे तो किस तरीके से expansion करें उन्होंने यह campaign चलाया एक internal frontier पर और external frontier पर दो तरीके से campaign चलाया पहला campaign था इनका जो है internal frontier पर तो internal frontier पर था कि जो सल्तनत थी aim at consolidating the hinterland of the garrison town कि ज़्याद से ज़्यादा consolidate किस पर करना है hinterland पर जो भी garrison town की है जैसे यहां garrison town है यहां garrison town है तो यह hinterland है अब अगर यह control में आ जाएगा और यह एक empire हो जाएगा तो उसके resources उनके पास आ जाएगे उनका strength बढ़ जाएगा और इस campaign forest वर clear यह सब करने के लिए जिसे यह garrison town है यह garrison town है तो यहां का जो forest उसको clear किया गया इसपेशली गंगा युमना दुआब की बात करे तो वहां पर ज्यादा किया गया क्यों कि गंगा और युमना और बीच में जो यह आप देख रहे हैं तो वह क्या है उसको हम दुआब कहेंगे और डू यानि आप जो दे रखा है तू है इसका मतलब और यानि water दुआब दो नदियों के बीच में जो यह आप वैली टाइप देख रहे हैं बीच में जगे देख रहे हैं क्या है दुआब है तो गंगा युमना और के इस वज़े से क्या गया क्योंकि वहां पर fertile soil मिलती है अग्रिकल्चर के लिए बैस्ट होती है और development करने के लिए एक अच्छा resource रहेगा क्योंकि agriculture होगी तो income का source और food का supply बहुत easily हो जाएगी एक सुल्तान को अपने soldiers के लिए या अपना क्योंकि agriculture increase होगा तो वहां पर वो फिर अपने revenue collect कर सकते हैं तो इसी लिए उन्होंने जो campaign चलाया था गंगा युमना दुआप पे यानि दो river के बीच का जो place है वो से कहते हैं दुआप and hunter gatherers जो भी hunter gatherers थे पास्टरलिस्ट थे expelled from their habitat उनके वहां से उनको हटा दिया क्योंकि ये तो जो है ये होते हैं hunter gatherers यानि जो cattle रखते हैं अपने पास और उससे अपना survive करते हैं पास्टरलिस्ट यानि जो चरवाहे होत करते हैं पश्वों को क्या कराते हैं grazing करवाते हैं तो ये तो इनका तो सारा forest में ही forest dweller है ये forest से ही सब कुछ resources extract करते हैं बट जब राजा ने ये consolidating का work चलाया तो उन्होंने इनको अपनी जगे से हटा दिया क्योंकि क्या करना है empire का expansion करना है तो उसके लिए क्या चाहिए land और land को clear करना पड़ेगा तब ही तो यूसफुल होगी वहाँ पे peasants को settle down करा agriculture के लिए उनको encourage करा and new fortresses बनाए garrison towns वहाँ पे establish किया गया कि लिए बनाए गए garrison towns बनाए गए किसके लिए ताकि protect कर सकें trade routes को and to promote regional trade यानि उस area के अंदर भी trade को ताकि increase कर सकें and second expansion करने का एक और तरीका था कि external frontier पे किया जाए यानि अभी अभी आप डिली जो डैली है और उसके round off ही देख रहे हो तो अभी expansion यानि बाहर की तरफ यानि कु कि अब जो military का expedition था जो उनका एक अभ्यान चल रहा था military expeditions into the southern India की तरफ भी start करा and the reign of allowed in khalji ने इसको start करा था अपने साशन में के expansion यानि हमें external frontier पे भी expansion करना है अपनी सल्तनत का उसको बढ़ाना है और फिर मोहमद जो तुगलग थे उन्होंने इसको क्या करा और भी ज़्यादा culminated करा यानि final result तक पहुँचाया और भी ज़्यादा सभियान को आगे बढ़ाया और सल्तनत armies capture elephants, horses, slaves and carried away precious metals और जहां जहां वो area capture करते जा रहे थे यह सभी resources वो अपने आर्मी में अपने area में increase करते जा रहे थे मुहमद तुगलग यानि 150 एर का जो time था उनका बहुत humble beginning हुई थी आर्मी जो थी डेली सल्तनत की उन्होंने large part जो subcontinent है उसके large part पे अपना यह भियान चलाया और उन्होंने जिस भी आर्मी अपनी rival armies को हराया उनका area उनका city seize करा, control में करा सल्तनत जो थी उस area पे उन्होंने अपना tax collect करना, peasantry से tax collect करना और अपने area में justic देना और complete and effective was its control over such a was territory but वो यह सब चीजे इतना complete और effective full कैसे कर पाए अपनी territory पे यह भी एक question है और इसकी according हम आगे देखेंगे किस तरीके से उन्होंने अपना administration system चलाया territory पर किस तरीके से control करा तो यह सारी चीजे जो देख रहे हैं हम दो तरीके से अपना expansion करा था यानि empire बनाना जो कि हमारी topic ही है garrison town से empire तो मुहमत तुगलक और जो मुहमत अलावदिन खिलजी है इन्होंने बहुत ज़्यादा expansion करा तो बलबन ने भी था ग्यावसे दिन बलबन ने और अपने अपने जो dynastries थी जो अपने अपना time period था उस time period में जो उनके सुल्तान थे जो उन्होंने डवलप करा expansion करा इन लो जैसे कि यह map आप देख रहे हैं यह वह अभिहान बताया है कि कैसे south की तरफ campaign चलाया है और किसने campaign चलाया है यह जो map है यह शो कर रहा है लावदिन खिलजी का कि उन्होंने south इंडिया की तरफ जो अपना campaign चलाया तो चलाते चलाते थंजापूर तक वह पहुंच चुके थ देली से तो यह एक मतलब expansion का time period बताया है और यह figure two में बताया है कि किस तरीके से old time पे क्या बोलते थे और आज के time पे अगर हम देखें तो वो उसको क्या कहते हैं और उनकी कौन-कौन सी famous mosque क्यों थी पहले जो जैसे की बहार से आय थे हमारे native ruler थो थे नहीं जो यह native ruler के बा या slaves थे तो जो भी थे यह बाहर से आय हुए थे तो इनका जो religion था वो भी अलग था तो इनका इसलाम था तो क्वात अल इसलाम mosque you है and minaret यानी बहुत सारी मिनार built during the last decade of 12th तो बहुत सारे जो mosque you है जो मस्जिद है या फिर मिनार है बनाए गई थी 12th century के last time पे और congressional mosque you of the first city built by the Delhi Sultanate के द्वारा ये बनाई गई थी यानी से जामा मस्जिद भी कहते है describe in the chronicle से ये पता चलता है और उन्हें describe करा जो old city थी डैली उसमें इसको डैली ए खुहाना लिखा गया है और अगर हम नए की बात करें तो इसमें जामा मस्जिद बोला जाता है and the mosque you was enlarged by इलतुमिश ने भी mosque you बनवाए बहुत ज़्यादा उस पे ध्यान दिया इलाव दिन खिल जी ने and मिनार वाउज दा बिल्ट बाइ टू सुल्तान कतुबदीन एबेक जो कि ये है और इलतुमिश तो मिनार्स बनाने का काम भी नोने करा यानि एक अपनी identity दे रहे थे ये समझाने की कोशिश कर रहे थे कि अब हम पूरी तरीके से यहाँ पे है जिसे की मस्जिद है तो मस्जिद क्या होती है ये करेबिक वर्ड है लिटरली अगर हम देखे प्लेस वेरा जहां पे मुस्लिम जो होते हैं प्रॉस्ट्रेट्स करते हैं in reverence to the Allah यानि गुटने के बल जुक कर भगवान की पूजा प्गवान के आगे अपना सर जुकाना and congregational mosque यानि मजिद जामी भी कह सकते हैं और जामा मजिद भी कह सकते हैं मुस्लिम जो अपनी prayers को read करते हैं उसे नमाज कहते हैं जो एकसाथ करते हैं जामा मजिद में members of congregations यानि जामा मजिद के जो member होते हैं वो बहुत respected करते हैं learned male की जो कि जिसे इमाम कहते हैं जो कि उनका leader होता है लाइका जैसे एक temple में एक मंदिर होता है उसमें एक पुजारी क्या करता है सारे delivers करता है speech या sermon तो ऐसे rituals of prayers मजिद में इमाम करते हैं और वो delivers करते हैं अपनी sermons को अपनी speech को उसे खुताबा भी कहा जाता है और ये Friday prayer के नाम से भी जानी जाती है Friday के दिन ये करते हैं during prayer Muslim stand facing मक्का की तरफ face करते हैं जो कि इंडिया में अगर हम देखें त इसीलिए इंडिया में मक्का की तरफ सब face करते हैं जिसे किबाल भी कहा जाता है यानि जनत का पत्थर कहा जाता है कि वहां पे हैं मतलब उनकी माननेता है कि जो भी वब सब कुछ है वहां पर वह connects हो ही मानते है तो इस इसलिए इस डिरेक्शन में खड़े होकर ही या बैठके वो अपना पूजा करते हैं जिसे किबला कहा जाता है यह फिगर थर्ड में बताय हुआ है कि बेगम पूरी जो मौस्क्यू है वो मौम्मद तुगलक के साश्चन में बनाई गई थी और जिसे जहांपना मौस्क्यू औ जहांपना का में यह रहा और संचुरी ओफ दे वर्ल्ड ही इस न्यू कैपिटल ओफ डैली यानि इसको मौस्क्यू ओफ जहांपना या संचुरी ओफ दे वर्ल्ड के नाम से यह फेमस हुई और इसे न्यू कैपिटल इन डैली और यह कैपिटल ओफ न्यू कैपिटल ओफ देली में जीसकीजी दिखा वाएं मैप में है उसके बाद आध यह दटैली सतनत बिल्ट सेवरल मौस्क्यूं सिटी औल-वर दशbnima तो डेली सतनत ने बहुत सारे मौस्क्यूंज बनाये औल-वर सब कॉन्तिनेंट में और d-monestट मुस्लिम और यह सब क्यों करते थे ताकि लगे उनको के बई जो इसलाम है वो सुरक्षित है मुस्लिम सुरक्षित है मौस्क्व अलसो है टू क्रेट असेंस अफ कॉम्मिनिटी और बलीवर्स यानि जो उन पर विश्वास करते हैं उनको ऐसा लगे कि हमारी कॉम्मिनिटी कुछ है और हम सब एक हैं and who share a belief system and a code of conduct और जो भी उनके जो विश्वास थे या rule regulation थे वो सब शेयर करते थे it was necessary to reinforce that idea of community because muslim came from a variety of background और इस तरीके से जो वो idea की जरुवत थी क्यों पड़ी क्योंकि वो अलग-अलग background से belong करते थे अब next video में student हम next topic पढ़ेंगे thank you thank you so much keep watching keep learning